Hello everyone, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, है ना। करनी भी चाहिए, टाइम ही पढ़ाई करने का है, नहीं करोगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। और हमको क्या करना है, दिक्कतों से दूर रहना है, ठीक है। इसीलिए तो कहाँ हैं हम, Doubtnut में है, क्योंकि यहीं पे क्या होगा, आपके सारे डाउट क्लियर होंगे, ठीक है। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं अपना चैप्टर। पूछो मत कि कौन सा चैप्टर भाई, पूछो मत बिल्कुल भी, देख लो, यहाँ देखो, देखो और बताओ कौन सा चैप्टर है। भाई मानव स्वास्थ्य तथा रोग के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, Human Health and Disease बोलते हैं। अब चैप्टर ये नहीं, मतलब लेक्चर शुरू करने से पहले आप सभी को एक प्रॉमिस करना होगा, थम्स अप दिखाना होगा कि जो यहाँ पढ़ाया जाएगा, जो बताया जाएगा, उसको अपने लाइफ में लेकर आओगे, ठीक है। इन चीज़ों से दूर रहोगे जिनके बारे में हम आज बात करने जा रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल दूर रहना है। हम्म, चलो फिर हमने अब तक क्या बात कर ली थी, एड्स के बारे में बात करी थी हमने, कैंसर के बारे में बात करी थी, ठीक। अब क्या हम शुरू करने जा रहे हैं, ये तो रिकैप की बात हो गई है हमारी, ठीक है। आज देख लेते हैं कि भाई आज क्या बात करोगे आप। तो आज हम लोग क्या बात करेंगे, ड्रग्स के बारे में, ठीक है, और ड्रग्स और अल्कोहल के कुप्रयोग के बारे में। फिर यहाँ पे कुछ ड्रग्स हैं, ठीक है, जो इसके अंदर आएंगे, ओपियोइड्स आएंगे, कैनाबिनॉइड्स आएंगे और कोका एल्कलॉइड्स आएगा, इसके बारे में हम बात करेंगे। um, तो अगर हम ड्रग्स की बात करते हैं तो ड्रग्स क्या है कि बहुत कॉमन सी चीज़ है, आप सभी ने देखी होगी, सुनी होगी, मूवीज़ में सुनी होगी, रियल लाइफ में भी सुनी होगी कि भाई आज इतने इतने किलो पकड़ी गई है, है ना, और ऐसे ड्रग्स लेते हुए लोग पकड़े गए। देखा भी होगा इवन कि कहीं कहीं लोग मिल जाते हैं देखने के लिए, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं ड्रग्स की बात करूँ तो ड्रग्स क्या है, ड्रग्स भी एक तरीके का केमिकल है जो क्या करता है, हमारे दिमाग को बहुत शांत कर देता है, इसलिए लोग जो है उसकी तरफ इतने अट्रैक्ट हो जाते हैं। हमारे माइंड को एकदम ऐसे कर देगा कि मतलब आप इस दुनिया में हो ही नहीं, है ना, इस कहीं और किसी और ही लेवल पे पहुंच गए हो। तो ड्रग्स आपको उतनी खुशी देता है, इसीलिए लोग जिस तरीके से शराब के आदी हो जाते हैं ना, बिल्कुल इसीलिए ड्रग्स के भी आदी हो जाते हैं, क्योंकि अगर कोई इंसान तकलीफ में है, परेशानी में है, रो रहा है, कुछ भी है, तो ड्रग्स के बाद क्या है, वो एक अलग ही मतलब सेंस में हो जाता है, ठीक है। तो चलो बात करते हैं कि ड्रग्स क्या होते हैं। तो ड्रग्स में हम शुरू आ, क्या होते हैं ड्रग्स को मैं बताऊं तो कोई भी रासायनिक पदार्थ बोलूं मैं इसको, कोई भी रासायनिक पदार्थ, ठीक है, जिसका सेवन करने पर या जिसको खाने पर, जिसका सेवन करने पर क्या होता है, किसी भी जीव के शरीर में या उसके मन में बदलाव आता है, परिवर्तन आता है, ठीक है। क्या होता है, जीव के शरीर में शरीर में कह दो कि बदलाव आ रहा है, है ना, या परिवर्तन आ रहा है, दोनों ही चीजें हो सकती हैं, ठीक है। तो ये वो कंडीशन है जहां पर हमने क्या बोला कि ड्रग्स का यूज हुआ। इसीलिए मैंने बोला कि जब ये जो चेंजेस होते हैं ना, इंसान एकदम अलग ही लेवल में पहुंच जाता है, उसको इतनी खुशी मिलती है ना कि उसे दुनिया से कोई मतलब ही नहीं है, भाड़ में जाए दुनिया, वो अपने ही अलग ही मतलब सेंस में होता है, ठीक है। चलो ठीक है, ये मान लेते हैं। हम्म, अब ये जो ड्रग्स है, इस ड्रग्स के कारण, अगर मैं इस ड्रग्स के कारण मृत्यु दर की बात करती हूँ, मृत्यु दर की अगर मैं बात करती हूँ ड्रग्स के कारण, तो हर साल लगभग, हर साल लगभग तीन पाँच जीरो तीन जीरो लोग मर जाते हैं। कितने हुए ये? One tens hundred thousand ten thousand lakh, यानी कि साढ़े तीन लाख लोग लगभग, मैंने बोला लगभग, हो सकता है इससे ऊपर भी हो, हो सकता है नीचे भी हो, मतलब ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, लेकिन इतने अमाउंट के आसपास। समझ रहे हो आप, ये बहुत ज्यादा अमाउंट है, ये बहुत ज्यादा अमाउंट है ये, ठीक है। चलो यहाँ समझ में आ गया। तो ड्रग्स का मतलब हमने बोला कि ये होता है। हम्म, अब बात आती है ड्रग्स और अल्कोहल कुप्रयोग की। लोग क्या होते हैं, सोचते हैं चलो पार्टी है, कोई गम है, ब्रेकअप हो गया, घर में कोई तकलीफ हो गई, लड़ाई हो गई, झगड़े हो गए, कोई इंसान मतलब घर में चला गया, मतलब शांत हो गया, ठीक है, यानी कि उसकी मृत्यु हो गई, तो किसी भी प्रकार का दुख है, चलो पी लेते हैं, ठीक है। या फिर क्या होता है कि चलो आज ये खुशी है, वो खुशी है, ऐसा हुआ वैसा हुआ, चलो पार्टी करते हैं। कौन सी पार्टी करते हैं? अल्कोहल की पार्टी। तो अल्कोहल क्या है ना भैया, जिंदगी का हिस्सा बन गया है, चाहो मत चाहो ये जिंदगी में आ ही जाता है, चाहे दुख में आए चाहे सुख में आए, ठीक है। तो ये ड्रग्स और अल्कोहल के कुप्रयोग की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि जो सर्वेक्षण के हिसाब से जो है, यानी कि जो सर्वे होता है उसके आंकड़ों से क्या पता चलता है कि ड्रग और अल्कोहल का उपयोग जो है विशेष रूप से किसमें हो रहा है, आजकल के यूथ में हो रहा है, ठीक है। यानी कि जो नवयुवक, यानी कि जो क्या है, नवयुवक हैं, ठीक है, नव युवक हैं, इनमें हो रहा है स्पेशली, ठीक है। और जो है इसके अनेक दुष्परिणाम भी है, यानी कि क्या है दुष्परिणाम, मतलब जो इसके गलत रिजल्ट आ जाते हैं उनकी बात हो रही है, ठीक है। समुचित शिक्षा और मार्गदर्शन से नवयुवक इन आदतों से अपने आप को छुटकारा दिला सकते हैं। लेकिन कहते हैं ना, जब लत लग जाती है तो वो लत इतनी आसानी से नहीं जाती है, है ना। तो यहाँ पे भी वही होता है कि इसकी लत ऐसी लग जाती है कि भैया छूटने से नहीं छूटती है। लेकिन <coughs> कहते हैं ना कि जब मन में विश्वास हो तो हम कुछ भी कर सकते हैं। तो बिल्कुल उसी तरीके से अगर एक अच्छी गाइडेंस मिले, अच्छी शिक्षा मिले, मार्गदर्शन मिले, तो इंसान क्या कुछ नहीं कर सकता। हम्म, इंसान क्या कुछ नहीं कर सकता। जब डाकू उंगलीमाल जैसा जो है, याद है डाकू उंगलीमाल कौन था?
हाँ, कमेंट में बताओ मुझे, डाकू उंगलीमाल कौन था? जो सबकी उंगली काट लेता था और उसकी माला पहनता था। ठीक है, सबकी उंगली पहन या उंगली काट के माला पहनता था। जब उसको एक शिक्षा मिली तो उससे जब वो क्या बन गया, साधु बन गया। बिल्कुल ही सोचो, डाकू से वो साधु बन गया। तो भाई आप लोगों को एक अच्छी शिक्षा मिलेगी तो आप लोग क्यों नहीं बदलोगे? बिल्कुल बदलोगे। ठीक है, तो ऐसे लोगों को अपने आसपास रखो जो आपको मार्गदर्शन दे सके। और यकीन मानो, एक अच्छे टीचर से ज्यादा आपको कोई भी अच्छा मार्गदर्शन नहीं दे सकता। ठीक है, टीचर से ज्यादा आपको कोई अच्छा मार्गदर्शन नहीं दे सकता, या फिर आपके माता-पिता। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आमतौर पर जिन ड्रगों का कुप्रयोग किया जाता है वो कौन से होते हैं? ड्रग्स की बात चल रही है अभी, अल्कोहल की नहीं चल रही है। तो ओपियोइड्स आते हैं, कैनाबिनॉइड्स आते हैं और कोका एल्कलॉइड्स आते हैं। ये तीन तरीके के ड्रग्स हैं जो सबसे ज्यादा एक अमाउंट में पाए जाते हैं। ठीक, इनमें अधिकांश पुष्पी पादपों से प्राप्त किए जाते हैं। ठीक है, यानी कि जो फूल वाले पादप हैं उनसे प्राप्त किए जा रहे हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो कवकों से भी निकाले जाते हैं। उफ, देखो कवकों से भी प्राप्त हो रहे हैं ये। चलो सबसे पहले ओपियोइड्स की बात करते हैं। बहुत छोटा सा है, फटाफट से खत्म कर लेते हैं ओपियोइड्स को। तो अगर मैं ओपियोइड बोलूं तो इसका कॉमन नेम क्या है? अफीम। इसका कॉमन नेम क्या है? अफीम। सबने सुना होगा अफीम के बारे में। ठीक है, अफीम है। ठीक, अब ये अफीम जो है, अगर मैं कहूँ कहाँ से प्राप्त होता है, तो भैया ये कहाँ से प्राप्त हो रहा है? हम्म, कहाँ से प्राप्त हो रहा है? ये पुष्पी पादप से हो रहा है, अफीम के पेड़ों से हो रहा है। कुछ इस तरीके का इसका क्या होता है, फूल होता है। मैं कहूँ कहाँ से हो रहा है ये प्राप्त, तो प्राप्त कहाँ से हो रहा है? पुष्पी पादप से। पुष्पी पादप से प्राप्त हो रहा है। कौन सा पुष्पी पादप है, नाम देख लो भाई। इसको बोलते हैं हम पैपेवर, पैपेवर सोमनीफेरम। पैपेवर सोमनीफेरम नाम का क्या है, ये प्लांट है। ठीक है, जहां से हमको ये मिलता है। इसको हम पॉपी प्लांट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पॉपी प्लांट। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान को भटकने मत दीजिएगा बिल्कुल। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं, काम की चीजें हैं, इनको सिर्फ समझना है। आपकी बुक में सिर्फ समझाने को दिया गया है, क्योंकि आप जिस स्टेज पे हैं आपको इन चीजों की जानकारी होनी चाहिए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ समझने के लिए, अपनी जिंदगी में इनको नहीं उतारना है। ठीक है, हम्म, चलो अब ये जो ओपियोइड्स हैं ये क्या काम करते हैं? ये सीधे ब्रेन के पर्टिकुलर पार्ट पे इफेक्ट करते हैं। कहाँ? ब्रेन के पर्टिकुलर पार्ट पे क्या करते हैं, ये इफेक्ट करते हैं, ठीक है। अब वो पर्टिकुलर पार्ट कौन सा है, अगर मैं पार्ट की बात करूं तो ये पर्टिकुलर पार्ट कौन सा है, ओपियोइड्स रिसेप्टर जिनको बोलते हैं। क्या है, ओपियोइड्स रिसेप्टर, ठीक है। ये ओपियोइड रिसेप्टर है जिसके ऊपर ये क्या करते हैं, काम करते हैं। चलो जी मान लेते हैं। अब यहाँ पे जो ओपियोइड्स होते हैं इसका काम क्या होता है, तो इसका अगर मैं काम की बात करती हूँ भाई, कार्य की बात करती हूँ, तो ये क्या करता है, दर्द से निपटने में मदद करता है। नी प ट ने में दर्द से निपटने में मदद करता है और हमारे दिमाग को शांत करता है, ठीक है, और हमारे दिमाग को शांत करता है। ये दो काम करता है, ठीक है। चलो कैसे करता है, ये जाके क्या करेगा, ये जो रिसेप्टर है इनसे जाके जुड़ जाएगा और अलग ही दुनिया में पहुंचा देगा, ठीक है। देखा होगा मूवीज में आप लोगों ने, है ना। हम्म, तो यहाँ पर ये होता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे एक आता है भाई हीरोइन, ठीक है। अच्छा चलो पहले ये जानो कि अगर मैं पेपावर सोमनीफेरा की बात कर रही थी तो ये हमसे कहाँ, ये हमें कहाँ से मिलता है, ये हमको मिलता है लेटेक्स, लेटेक्स से मिलता है ये हमको, ठीक है, लेटेक्स से मिलता है। ये व्हाइट कलर का क्या होता है, एक लिक्विड होता है, ठीक है, जिसे सुखाकर क्या किया, जिसे सुखाकर यूज किया जाता है, रंगहीन होता है ये, ठीक है, रंगहीन और गंधहीन पदार्थ है, ये समझ लो यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर एक हीरोइन नाम का आता है भाई, हीरोइन क्या है, स्मैक है। अगर मैं हीरोइन की बात करती हूँ तो हीरोइन क्या है, स्मैक, ठीक है। स्मैक नाम का एक ड्रग है जो हमें किससे मिलता है, मॉर्फिन से मिलता है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। चलो अब थोड़ा समझ लेते हैं इसको। देखो कि भाई ओपियोइड्स ऐसे ड्रग हैं जो हमारे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, ठीक है, यानी कि central nervous system C N S पे वर्क करता है ये, और जठरांत्र पथ में मौजूद विशिष्ट ओपियोइड्स, ओपियोइड्स ग्रहणियों यानी कि रिसेप्टर, रिसेप्टर को क्या बोलते हैं हम, ग्राही बोलते हैं, उनसे जाके बंध जाता है, ठीक है। रिसेप्टर कैसे होते हैं, कुछ इस तरीके से होते हैं, यहाँ आके ये बंध जाएगा रिसेप्टर के ऊपर। हम्म, आमतौर पर स्मैक नाम के मशहूर हीरोइन, मैंने क्या बोला कि हीरोइन क्या है, ये स्मैक है एक, ठीक है, रासायनिक रूप से क्या है ये डाई एसिटिल मॉर्फिन है जो सफेद गंधहीन तीखा रवेदार यौगिक है, ठीक है। यह मॉर्फिन के क्या है, एसिटिलीकरण से प्राप्त किया जाता है। मैंने कहा ना मॉर्फिन से मिलता है ये, है ना। चलो फिर जो कि पोस्त के पौधे यानी कि पेपेवर सोमनीफेरस के लेटेक्स के निष्कर्षण से प्राप्त किया जाता है, यही बताया था मैंने आपको। आमतौर पर हीरोइन नामक नाक नामक नहीं, नाक, अच्छा <laughs> आमतौर पर हीरोइन नाक द्वारा जोर से सांस लेकर या टीके द्वारा लिया जाता है। देखा होगा आपको पिक्चरों में ऐसे करके लेते हैं, है ना, ऐसे ही लेते हैं, मैंने भी पिक्चरों में ही देखा है, ठीक है। यह एक अवसादक डिप्रेसेंट है और शरीर के प्रकायों को धीमा करती है, ठीक है। शरीर के काम को बिल्कुल स्लो कर देगी, आपको लगेगा आप स्लो मोशन में जी रहे हो, बिल्कुल स्लो, ऐसे ऐसे ऐसे, बिल्कुल स्लो चल रही है, ठीक है। चलो अब इसके बाद एक और आता है, ठीक है, इसके बाद आता है कैनाबिनॉइड्स, ये एक और ड्रग है। कैनाबिनॉइड्स के नाम से बहुत सारे लोग समझ गए होंगे कि मैम एक्चुअली क्या बोलना चाह रही है, है? तो कैनाबिनॉइड्स की जब हम बात करेंगे तो कैनाबिनॉइड्स क्या है? अच्छा, यहाँ पे एक चीज और समझ लो पहले, कहाँ समझाऊं, यहाँ समझा देती हूँ कि भाई अगर मैं इसके प्रभाव की बात करती हूँ तो ये प्रभाव कहाँ डालता है कि भाई ये क्या है, ये दिमाग है हमारा, ठीक है, ये हमारा दिमाग है। और दूसरा कहाँ है ये, ये लो, हम मैंने क्या बताया था अभी, कहाँ पे, कहाँ गया, जठरांत्र पथ में, है ना, जठरांत्र पथ बोला था, यानी कि हमारे पेट के आसपास। तो यहाँ पर ये रिसेप्टर मौजूद होंगे और दूसरा कहाँ होंगे, यहाँ ब्रेन के ऊपर होंगे, ठीक है, ये रिसेप्टर्स हैं, ठीक है। यहाँ क्या होगा, ये जो है ये वाला ड्रग इन रिसेप्टर्स के ऊपर जाके यहाँ चिपक जाते हैं, ये पेट में यहाँ चिपक जाते हैं, ठीक है, ठीक है ना। और इनका अवसाद क्या है, डिप्रेशन का, यानी कि डिप्रेशन में डाल देते हैं, यानी कि दिमाग को शांत कर देते हैं, ठीक है। तो ये दो जगह पे क्या करते हैं, ये इफेक्ट करते हैं। चलो अब कैनाबिनॉइड्स की बात करते हैं। तो कैनाबिनॉइड्स क्या है भाई, कहाँ से मिलता है, ये मिलता है कैनाबिस, कैनाबिस सटाइवा, ठीक है, इससे हमको प्राप्त होता है, कैनाबिस सटाइवा से प्राप्त होता है। असर कहाँ करता है ये, ये इफेक्ट डालता है। अगर मैं इफेक्ट की बात करती हूँ तो ये इफेक्ट कहाँ डालता है, हमारे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के ऊपर, यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम सीएनएस पे डालता है। अगर मैं इसके कॉमन नेम की बात करती हूँ तो बच्चा बताओ इसका कॉमन नेम क्या है, सबको मालूम होगा इसका कॉमन नेम। तो इसका कॉमन नेम की अगर मैं बात करती हूँ, कॉमन नेम अगर इसका क्या है, कॉमन नेम इसका सबसे पहले तो भाई गांजा समझ लो, ठीक है, गांजा हो गया, ठीक है। उसमें हेरा फेरी में देखा था ना कि वो उसको गांजा बेचता है, हीरोइन बेचता है, है ना, क्या नाम है इसका, अक्षय अक्षय कुमार, अक्षय कुमार, हाँ अक्षय कुमार, गांजा हो गया, ठीक। इसको भांग भी बोलते हैं हम, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या है, हम्म, इसके साथ साथ और क्या बोलते हैं, मरीजुआना, मरीजुआना, ठीक है। और एक और बोलते हैं भाई चरस, ठीक है। चरस, चरस एक मूवी भी आई थी, ठीक है। तो टोटली ये चीज क्या है, इसी के ऊपर बेस्ड थी, ठीक है। तो ये चीजें क्या है, इसका कॉमन नेम है, इनमें से कोई भी नाम आ जाएगा तो समझ लेना कैनाबिनॉइड्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है। चलो कैनाबिनॉइड्स के बारे में हमने बात कर ली, थोड़ा जान लेते हैं। कैनाबिनॉइड्स क्या है, रसायनों का समूह होता है ये। ये क्या है, रसायनों का समूह है, ठीक है। अगर मैं कहूँ ये क्या है, जो रसायन है, ठीक है, उनका क्या है, समूह है, यानी कि ग्रुप है उनका, ठीक है। जो मुख्य रूप से मस्तिष्क में मौजूद कैनाबिनॉइड ग्राहियों से क्या है, पारस्परिक क्रिया करते हैं। हमारे मस्तिष्क में क्या होता है, हमारे मस्तिष्क में क्या होता है, कैनाबिनॉइड ये जो ग्राही हैं यानी कि रिसेप्टर मौजूद होते हैं, ठीक है। ये हमारा मस्तिष्क है, ठीक। यहाँ क्या है, ये कैनाबिनॉइड्स यहाँ पे मौजूद है। अब यहाँ जाके क्या करेंगे, ये यहाँ जाके पारस्परिक क्रिया करते हैं, वहां जाके मतलब रिएक्शन कर देते हैं, ठीक है। प्राकृतिक कैनाबिनॉइड्स कैनाबिस सटाइवा पौधे के पुष्पक्रम से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। चलो ये देखो, ये इस तरीके का पौधा होता है, देखा होगा आप सभी ने, भांग जिसको बोलते हैं, बहुत कॉमनली पाया जाता है ये, ठीक है। चलो हम्म, अब भांग के फूलों का जो शीर्ष है, पत्तियां हैं और जो उसका राल है यानी कि जो रेसिन है, ठीक है, ये क्या है, विभिन्न संयोजक मैरिजुआना, हशीश, चरस और गांजा बनाने के काम में आता है। मतलब इसका एक एक पार्ट इतना इंपॉर्टेंट है ना कि इसकी खेती की जाती है, सोचो, ठीक है। आमतौर पर अंतःश्वसन और मुख द्वारा खाए जाने वाले मादक द्रव्य यानी कि ड्रग शरीर के हृदय वाहिका तंत्र यानी कि कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, सीधे हमारे हार्ट को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। चलो अब क्या करना है, आह एक और ड्रग बचा है अभी, ठीक है। तो इस ड्रग का नाम क्या है, कोका एल्केलॉइड्स है इसका नाम, ठीक है। तो कोका एल्केलॉइड्स की जब हम बात करते हैं तो कोका एल्केलॉइड क्या है, हमें किससे मिलता है, हम्म कोका एल्केलॉइड हमें किससे प्राप्त होता है, ये प्राप्त होता है हमको किससे, एरिथ्रोजाइलम, एरिथ्रोजाइलम कोका, ठीक है, एरिथ्रोजाइलम कोका से हमको प्राप्त होता है। ये क्या करता है, इससे क्या होता है भाई, इससे खुशी मिलती है। इससे क्या मिलती है, ड्रग्स को लेने से खुशी मिलती है इंसान को, बहुत ज्यादा खुश हो जाता है, खुशी मिलती है, ठीक है, बहुत ज्यादा, अतः अतः इतना कि वो मतलब पागल हो जाता है, खुशी मिलती है तो। मतलब ये जो होता है ना, ये हमारे माइंड में जो ड्रग्स हैं ये ऑलरेडी होते हैं हमारे ब्रेन में, लेकिन एक ऐसी क्वांटिटी में होते हैं कि हाँ जो हम हंसते हैं ना कि ठीक है, इनको मालूम है कि अब जो है बस अब अपना काम खत्म करना है, तो जब हम हंसते हैं, खूब हंसते हैं, खूब हंसते हैं, हमारी आंखों में आंसू आ जाते हैं, तो वो कंडीशन भी आती है, तो इन्हीं की वजह से आती है, ठीक है। तो वो रिसेप्टर क्या करते हैं कि भाई एक लिमिट तक क्या करते हैं, रिलीज होते हैं, फिर वापस हमारे ब्रेन में आ जाते हैं। जब वो ब्रेन में वापस आ जाते हैं, उनको पता है कि बस अब बहुत हो गया है। जब ब्रेन में वापस आते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, हंसना छोड़ देते हैं, ठीक है। जब तक वो बाहर रहते हैं तब तक क्या करते हैं, हम हंसते रहते हैं। चलो हाँ, अब क्या बात करते हैं कि ब्रेन में क्या होता है, डोपामाइन होता है हमारे। अगर मैं हमारे ब्रेन की बात करती हूँ तो हमारे ब्रेन में एक होता है डोपामाइन, ठीक है, डोपामाइन होता है, ठीक है। ये डोपामाइन क्या करवाता है, हमको अच्छा फील करवाता है, ये हमको अच्छा फील करवाता है, महसूस करवाता है ये हमको अच्छा, ठीक है। अब जब ये डोपामाइन क्या होता है, ये डोपामाइन रिलीज होता है, ये डोपामाइन रिलीज होता है, ठीक है। तो हमने बोला हमारे ब्रेन में क्या होते हैं, रिसेप्टर होते हैं, ठीक है, यानी कि ग्राहियां होती हैं। ब्रेन में क्या है, रिसेप्टर है, ठीक है। कैसे होते हैं मैंने बताया, इस तरीके से उल्टे वाई की शेप में होते हैं, ठीक है, इस तरीके से होते हैं। अब डोपामाइन भी हमारे ब्रेन में होता है, डोपामाइन भी ड्रग है, ठीक है। तो ये हम, ये जब रिलीज होता है ना डोपामाइन, तो क्या होता है, हम बहुत हंसते हैं, बहुत हंसते हैं, ठीक है। उस टाइम क्या होता है, यहाँ पर जो उसके गेट होते हैं ना, खुले हुए होते हैं रिसेप्टर्स के, रिसेप्टर पे कुछ नहीं होता है, हम्म। तो जब एक टाइम के बाद ये निकलना बंद हो जाता है तो वापस आके ये रिसेप्टर पे यहाँ पे जुड़ जाते हैं। इसका मतलब कि अब हम चुप हो जाएंगे, हम हंसना छोड़ देंगे, ठीक। अब यहाँ पे क्या होता है, ये क्या है, ये क्या है, हम्म, ये वापस क्या होते हैं, कुछ देर बाद क्या करते हैं, वापस ब्रेन में आ जाते हैं। अब ये क्या है, ये एक पावरफुल सीएनएस उत्तेजक है, ठीक है। ये क्या है, एक पावरफुल सीएनएस उत्तेजक। सीएनएस मतलब सेंट्रल नर्वस सिस्टम, अभी हम इसी की बात कर रहे हैं, इसका उत्तेजक है, ठीक है। इसका क्या है, उत्तेजक है। मतलब ये क्या काम करता है भाई, मतलब ये क्या करेगा, आपकी थकान दूर कराएगा, ठीक है, जिससे क्या आपकी खुशी की भावना बढ़ जाएगी थकान दूर होने से, ठीक। अब चलो थोड़ा सा आगे देख लेते हैं और इसको, है ना, बहुत इसके बारे में बात ही हुई है, देख लेते हैं थोड़ा सा कि कह सकते हैं भाई इससे क्या होता है, इसकी वजह से क्या होता है, जो नींद होती है, नींद की कमी हो जाती है, नींद की कमी हो गई, भूख ना लगना, भूख ना लगना, ठीक है, सिर दर्द आना, ठीक है, सिर दर्द, ऐंठन रहना शरीर में, ठीक है, अनिंद्रा, वही मतलब नींद ना आना, श्वसन में दिक्कत आना, हम्म, श्वसन, श्वसन, ठीक है, या फिर हृदय विफलता, ठीक है। फिर इसके साथ साथ क्या बोल सकते हैं, मानसिक विकार, ठीक है, डिसेबिलिटी, मतलब ये सब क्या है, इसके क्या है, दुरुपयोग करने के कारण ये सब दिक्कतें आती हैं, ठीक है। आ, चलो अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि भाई कोका एल्कलॉइड्स या कोकीन कोका पादप एरिथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त किया जाता है। इसका कॉमन नेम क्या है? मैं कॉमन नेम की बात करूं तो कोकीन, ठीक है, कॉमन नेम क्या है, कोकीन है इसका। ये तंत्रिका के प्रेरक यानी कि न्यूरोट्रांसमीटर डोपामिन के परिवहन में क्या होता है, बढ़ाई डालती है, ठीक है। कोकीन जिसे आमतौर पर कोक या क्रेक कहा जाता है, प्रायः जोर से सांस अंदर खींची जाती है ऐसे करके, <laughs> ठीक है। इसका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पर जोरदार उद्दीपक यानी कि स्टिमुलेटिंग असर पड़ता है, जिसे सूखाभास या फिर यूफोरिया और ऊर्जा में वृद्धि की अनुभूति होती है। इससे बहुत ज्यादा एनर्जेटिक फील करते हैं इससे हम। कोकीन की अत्यधिक मात्रा से विभ्रम हो जाता है, मतलब इंसान को कंफ्यूजन हो जाता है कि अच्छा ऐसा हो रहा था, वैसा हो रहा था, मतलब वो बिल्कुल ही अलग स्टेट में होता है। अन्य प्रसिद्ध पादप जिनमें विभ्रम पैदा करने का गुण है, आजकल कुछ खिलाड़ी भी कैनाबिनॉइड्स का दुरुपयोग करते हैं, ठीक है। तो आपने देखा होगा जो खिलाड़ी होते हैं या हीरो हीरोइंस भी होते हैं, बहुत से लोग होते हैं, सब लोग मतलब क्या इनका यूज करते हैं, कॉमनली सब यूज करते हैं, लेकिन जो खासकर खिलाड़ी होते हैं उनका आपने देखा होगा ड्रग टेस्ट होता है, हम्म। तो बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी भी थे जिनको क्या कर दिया गया था, बैन कर दिया गया था कि इनके शरीर में ड्रग की लेवल बहुत ज्यादा अमाउंट में पाई गई थी, ठीक है। वो लोग क्यों यूज करते हैं, वो लोग सोचते हैं कि क्यों ना इसको यूज करके हम क्या करें, अपनी एनर्जी बढ़ा लेते हैं और हम क्या करेंगे, जीत जाएंगे। अब यहाँ पर एक चीज और बता देती हूँ, यहाँ पर एक पेज जोड़ लेते हैं। मैंने कहा हमारे ब्रेन में क्या होता है, डोपामाइन होता है, ठीक है, और हमारे ब्रेन में क्या है, रिसेप्टर होते हैं। ये हमारा ब्रेन है, ठीक है। ब्रेन के ऊपर मैंने क्या कहा, रिसेप्टर होते हैं, ये ऐसे लो, ये क्या है, रिसेप्टर यानी ग्राही। ये क्या है हमारा ब्रेन यानी कि मस्तिष्क। अब मैंने क्या बोला कि इसमें क्या होता है, डोपामाइन होता है हमारे ब्रेन में, ठीक है, क्या होता है? डोपामाइन होता है एक, ठीक। अब ये डोपामाइन क्या होता है, जब हंसते हैं तो ये डोपामाइन क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। ये डोपामाइन क्या हुआ, रिलीज हुआ जब हम क्या होते हैं, हंसते हैं, ठीक है। अब जब ये रिलीज हो गया है फिर क्या हुआ, तो भाई क्या होता है कि रिसेप्टर यहाँ पे खुल जाते हैं, है ना। जब ये रिलीज होगा, रिलीज होगा तो ये जो रिसेप्टर हैं ये क्या होंगे, ओपन हो जाएंगे, खुल जाएंगे, ठीक। अब जब ये खुल जाएंगे तो क्या होगा, ये जो कोका एल्कलॉइड्स है, ये जो कोका एल्कोलॉइड है, लॉइड है, ये क्या काम करेगा, ये कोका एल्कलॉइड क्या काम करेगा, ये कोका एल्कलॉइड क्या करेगा, इन रिसेप्टर के ऊपर जाके यहाँ पे चिपक जाएगा। लो ये चिपक गया, मतलब ये जो डोपामाइन है ये तो बाहर रिलीज हो गया, ये रिलीज हो गया तो यहाँ तो कुछ नहीं था। अब ये जो कोका एल्कलॉइड है ये इन पे आके चिपक जाएगा, ठीक है, इन पे आके चिपक जाएगा, इसका मतलब रास्ते तो बंद हो गए हैं, कुछ और अंदर जा ही नहीं सकता है। जब ये इन पे आके चिपक गया है तो ये डोपामाइन वापस अंदर कैसे आएगा, नहीं आ पाएगा, क्योंकि रिसेप्टर के ऊपर तो कोका एल्कलॉइड है ना, और इंसान क्या होगा, हंसता रहेगा, हंसता रहेगा, हंसता रहेगा, ठीक है। तो डोपामाइन ऑलरेडी रिलीज है, मतलब वो बाहर है, हम्म, और क्या है, अंदर नहीं आ सकता है। तो जब ये यहाँ चिपका है, ये अंदर नहीं आ सकता है, तो इसी वजह से क्या होगा, यहाँ पे विभ्रम की स्थिति मौजूद हो, स्थिति पैदा हो जाएगी, यानी कि जिसको हम क्या बोलते हैं, सर घूमना, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, सर घूमना बोला। ड्रग्स क्या है, एज अ पेन रिलीफ ये काम करते हैं, ठीक है, पेन रिलीफ की तरह ही काम करते हैं, ठीक है। हम कहते हैं कि ड्रग्स लेना खराब होता है, हम्म, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, ड्रग्स लेते हैं। आप बोलोगे मैम कैसे लेते हैं, तो भाई ये जो दवाइयाँ हम ले रहे हैं ये क्या है, ड्रग्स ही तो है ना, है ना, ड्रग्स के बारे में तो बात हो रही है, और क्या है ये। तो भाई ड्रग्स को क्या कह रहे हैं हम कि ये पेन रिलीफ का काम करते हैं, ठीक है। अब अगर इनका यूज किया जाए तो बहुत अच्छा है, ठीक, अगर हम इनका यूज करते हैं तो बहुत अच्छी चीज है, लेकिन बात यहाँ पर मिसयूज की आ रही है कि यहाँ पर ड्रग्स का मिसयूज किया जाता है, ठीक है, यानी कि इसका दुरुपयोग किया जाता है, मिसयूज यानी कि दुरुपयोग की बात हो रही है। तो यहाँ पर हम इसके कुप्रभावों की बात कर रहे हैं, कुप्रभाव की बात कर रहे हैं, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं हम, इसके कुप्रभाव की बात कर रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं इसके कुप्रभाव की बात कर रहे हैं। अब अगर हम ड्रग्स की बात करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास हमने क्या-क्या बात करी थी, कौन-कौन से ड्रग्स आए थे हमारे पास, ओपियोइड्स थे, है ना, हमने ओपियोइड्स के बारे में बात करी। फिर हमने क्या देखा, फिर हमने कैनाबिनॉइड्स के बारे में बात करी, ठीक है, यानी कि जिसको हम क्या कहते हैं, ग्रुप्स ऑफ, क्या बोलते हैं सो, ग्रुप्स ऑफ केमिकल। फिर हमारे पास क्या आया, फिर एरिथ्रोजाइलम आया हमारे पास, है ना, एरिथ्रोजाइलम कोका, ठीक है ना, जिसको हमने कोकीन बोला, इसको गांजा बोला, ठीक है, इसको पॉपी बोला। तो ये चीजें हमने अभी देखी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बोला कि इनका यूज कहाँ कहाँ हो रहा है, ठीक है। अब क्या बात कर रहे हैं, इनके मिसयूज के बारे में बात कर रहे हैं कि भाई ये जो ड्रग है इसका मिसयूज है तो इसका कुप्रभाव भी तो कुछ ना कुछ होगा ही। यूज होगा तो भैया अच्छे के लिए यूज होगा, है ना, दवाइयों में यूज हो रहा है, ठीक है, और मिसयूज हो रहा है तो इसका फन के लिए हो रहा है, है ना। चलो फिर इसको आगे बढ़ाते हैं। अब जैसे कुछ आता है हमारे पास, कुछ दवाइयों के नाम आते हैं, बर्बी, आ, बर्बी चू लिखती हूँ यहाँ पे, रुको, बर्बी ट्यूरेट। बर्बीट्यूरेट किस लिए होती है भाई? नींद के लिए, ठीक है। ये किस लिए आती है? नींद के लिए। एक ड्रग का नाम है जो नींद के लिए यूज में ली जाती है, ठीक है। इसके बाद आ, एक, कुछ ऐसी दवाइयाँ होती हैं कि भैया बहुत ज़्यादा नींद आती है उसको रोकने के लिए, ये किस लिए यूज़ की जा रही है कि जब नींद नहीं आ रही है। कुछ होता है डिप्रेशन के लिए। तो ये सारे के सारे क्या है, ड्रग्स हैं, ठीक है, सारे के सारे क्या है, ड्रग्स हैं जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं। चलो फिर इसको आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। अब देखो, अरे सबसे पहला नाम वही आ गया, देखो जो मैंने बताया है, है ना, बर्बीट्यूरेट्स, एम्फेटामिन, बेंजोडाइजोपिन जैसे ड्रग, क्या होंगे, जैसे ड्रग और इन जैसे अन्य ड्रग, अन्य ड्रग जो अवसाद यानी कि डिप्रेशन और अनिद्रा यानी कि इंसोम्निया जैसे मानसिक व्याधि से ग्रस्त रोगियों की सहायता के लिए सामान्यतः औषधियों के रूप में काम में लिए जाते हैं। इनका भी कुप्रयोग होता है, ठीक है। लोग क्या करते हैं, मजे मजे में इनको खा जाते हैं, कहते हैं स्लीपिंग पिल्स। तो स्लीपिंग पिल्स क्या होती है, ज्यादा अमाउंट में ले लेते हैं तो कोमा में चले जाते हैं, या क्या होती है, डेथ हो जाती है, ठीक है। स्लीपिंग पिल्स में ये होता है, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं भैया कि जिसको सुसाइड करनी हो वो स्लीपिंग पिल्स खा लो, ये क्या है, कुप्रयोग ही तो हो रहा है ना उसका, है ना। तो इस तरीके से कुप्रयोग में आते हैं। मॉर्फिन की बात करते हैं तो बहुत प्रभावी शामक यानी कि सेडेटिव और पीड़ाहार यानी कि पेन किलर है ये मॉर्फिन जो होता है, मोस्टली उन दवाइयों में यूज होता है जहां पेन किलर की बात होती है। और जिन रोगियों का शल्य चिकित्सा यानी कि सर्जरी हुई है उनके लिए बहुत ही उपयोगी होता है ये, ठीक है।
चलो अब अनेक पौधे, फल, बीज, विवरमी यानी हेलुसिनोजिक गुणों वाले अनेक पादपों, फल, बीजों का विश्व भर में उपयोग दुनिया भर में लोक, लोक चिकित्सा, धार्मिक समारोह और अनुष्ठान में सैकड़ों वर्षों से किया जा रहा है। अब कुछ ऐसे ड्रग्स हैं भाई, ऐसे फूल हैं, ऐसे बीज हैं जो किया किया जा रहा है जिनका दुनिया भर में लाखों मतलब वर्षों से वर्षों से वर्षों से दुनिया भर में उसका यूज हो रहा है। कैसे यूज और समारोह में हो रहा है, अनुष्ठान में हो रहा है, चिकित्सा में हो रहा है और एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों में इसका यूज हो रहा है, ठीक है। जब ये औषधीय चिकित्सा के उपयोग के अलावा किसी अन्य उद्देश्य के लिए या मात्रा आवृत्ति में लिया जाता है तो किसी भी व्यक्ति के शरीर या मनोवैज्ञानिक कार्य को खराब करता है, तो ये नशीली दवाओं या ड्रग के दुरुपयोग बन जाता है। अब यहाँ पर ये हमसे बोल रहे हैं कि भाई जब औषधीय, चिकित्सीय औषधीय के अलावा इन ड्रग्स का कहाँ कहाँ यूज हो रहा है, चाहे मात्रा में हो रहा है या कम मात्रा में या ज्यादा मात्रा में, मतलब डॉक्टर की सलाह के बिना यूज हो रहा है, ठीक है, किसी और मतलब से, गलत मतलब से, ठीक है, तो ये क्या करता है, हमारे शरीर पर प्रभाव डालता है। इसीलिए कहा जाता है हमारे दिमाग पे प्रभाव डालता है। इसीलिए कहा जाता है कि भाई डॉक्टर से बिना पूछे कोई दवाई नहीं खानी है, हमारी बॉडी पे बहुत गंदे इफेक्ट डालती है, ठीक है, क्योंकि हम डॉक्टर्स नहीं है, हमें नहीं पता कौन सा ड्रग किस चीज में रिएक्ट कर जाए। हमारे शरीर में इतनी सारी चीजें हैं भाई कि हमें खुद नहीं पता है कि कौन सी चीज कहाँ रिएक्ट कर जाएगी, ठीक है। चलो आह, अब मुझे लगता है कि इसको देख के आप समझ ही गए होंगे कि मैं एक्चुअली में किसकी बात करने जा रही हूँ, हैं। देखो ये भाई साहब भी समझ गए, तभी हमारी तरफ देख रहे हैं। फिर से देखेंगे ये, फिर से देखेंगे, देखो जल्दी देखो, देखा, देख लिया। हाँ, तो ये समझ गए कि भाई हम धूम्रपान के बारे में बात करने जा रहे हैं। किसके बारे में? धूम्रपान के बारे में बात करने जा रहे हैं। चलो, धूम्रपान यानी कि तंबाकू। तंबाकू की बात करें तो उसमें क्या होता है? निकोटिन होता है। जहां तक मुझे उम्मीद है आप सबको मालूम होगा निकोटिन होता है, है ना। तो निकोटिन क्या है? ये निकोटिन क्या करता है, जो हमारी अधिवृक्क ग्रंथि होती है, कहाँ लिखे, यहाँ लिख दूं क्या? चलो इनके सामने लिख देती हूँ ताकि इनको भी पता चलता रहना चाहिए कि एक्चुअली में चल क्या रहा है, ठीक है। इनके सामने लिख देती हूँ, देखो कैसे देख रहे हैं ये, ठीक है। तो ये निकोटिन क्या करता है, अगर मैं निकोटिन की बात करती हूँ, ये जो हमारी अधिवृक्क अधिवृक्क ग्रंथि होती है, अधिवृक्क ग्रंथि होती है, यानी ये कहाँ होती है? किडनी के ऊपर होती है, किडनी के ऊपर होती है, ठीक है। यहां पर असर डालता है, अधिवृक्क ग्रंथि पे असर डालता है, ठीक है। किस पे? जो अधिवृक्क ग्रंथि यानी कि जो किडनी के ऊपर होती है उसके ऊपर ये निकोटिन क्या करता है, असर डालता है, ठीक है। क्लियर यहां तक? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर तो हमने ये बात कर ली है कि भाई ये किस पे असर करता है, अधिवृक्क ग्रंथि के ऊपर असर करता है, जो कहाँ होती है, किडनी के ऊपर छोटी सी ग्रंथि मौजूद होती है, वहां पर होती है। ठीक है, अब बात आती है कि हमारे शरीर में इसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए। तो भाई हमारे शरीर में इसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, तो इसकी quantity ten nanograms, ten nanograms milli litre से कम होनी चाहिए। ठीक है, टेन नैनोग्राम मिलीलीटर से कम होनी चाहिए। अब हम सब लोगों को चाय बहुत पसंद है, हम चाय नहीं छोड़ पाते हैं, ठीक है, मैं भी नहीं छोड़ पाती हूँ चाय, बहुत कोशिश करती हूँ, लेकिन चाय में क्या होता है, निकोटिन होता है, नशा तो उसमें भी होता है, तभी तो हमारी थकान उतर जाती है, है ना। चाय में कितनी होती है, अगर मैं चाय में बताना चाहूँ ना, तो चाय में एक आधी चम्मच में, ठीक है, जो आधी चम्मच होती है उसमें जीरो पॉइंट सेवन, कितनी zero point seven M C G, zero point seven M C G होती है, जो कि एक ड्राई वेट होता है, यानी कि जो सूखी चाय होती है यहाँ पर उसकी बात हो रही है, इसलिए ये हमें ज़्यादा नुकसान नहीं देती है। ठीक है, क्योंकि एक्चुअली में तो ये टेन से कम है ना, टेन से तो कम है, ठीक। लेकिन वही बात मैं अगर कहती हूँ सिगरेट की, अगर हम सिगरेट की बात करते हैं कि एक सिगरेट की बात कर रहे हैं, ठीक है, लो सिगरेट की बात करते हैं हम, तो एक सिगरेट में कितनी होती है, 11.9 से लेके 11.9 से लेके 14.5 एमसीजी तक। ठीक है, कितनी होती है ये, ये होती है 11.9 से लेके 14.5 एमसीजी तक। ठीक, अब अगर एक पर्सन, अगर हम एक पर्सन की बात करते हैं, ठीक है, एक सिगरेट लेता है एक, ठीक है, तो उसमें क्या है भाई, वन से लेके 1.5 mg, एक सिंगल स्टिक की बात हो रही है, ठीक है, सिंगल स्टिक की यहाँ पर बात हो रही है। हम्म, चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं। देखो इसके अंदर तंबाकू है ये, है ना, तो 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 तंबाकू क्या है, नुकसान देता है। ठीक है, यही बताना चाहती हूँ एक्चुअली मैं कि भाई इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहो, ये चीज़ें बिल्कुल भी अच्छी नहीं हैं, हमारी सेहत के लिए बहुत खतरनाक हैं, आगे चल के बहुत से रोग बनाती हैं। जैसे मैंने अभी बताया था कि, कि क्या तंबाकू जो होता है, ठीक है, वो नुकसान देता है, कैंसर करता है, धुआं जो होता है उसका नुकसान करता है, ठीक है, एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें बताई थी, है ना। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, देखो, quit before it's too late, छोड़ दो इससे बेट छोड़ दो, कहीं बहुत ज़्यादा देर ना हो जाए, देर हो जाए या फिर उससे पहले छोड़ दो, ऐसे भी कह सकते हैं, ठीक है। तो तंबाकू का प्रयोग 400 से अधिक वर्षों से मानव द्वारा किया जा रहा है। 400 से ज़्यादा साल हो गए भाई तंबाकू का यूज करते करते। तंबाकू में बड़ी मात्रा में रासायनिक पदार्थ होते हैं जिसमें निकोटिन एक एल्कलॉइड शामिल होता है। निकोटिन अधिवृक्क ग्रंथि यानी कि एड्रिनल ग्लैंड को उत्तेजित करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, एड्रेनालाइन और नॉन एड्रेनालाइन ये दोनों क्या होते हैं, रक्त परिसंचरण में मोचित होती है और हृदय गति या स्पंदन को बढ़ा देता है। मतलब ये है कि जब ये जो होता है हमारे ब्लड में मिल जाता है तो अल्टीमेटली लास्ट में क्या काम करता है, जो हमारा क्या होता है ब्लड सर्कुलेशन होता है उसको फास्ट कर देता है, जिसकी वजह से हमारी हार्ट बीट क्या होती है, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। चलो स्मोकिंग किल्स, देखो ये चीजें बार बार इसलिए दिखा रही हूँ आपको कि भैया बहुत नुकसान वाली चीजें हैं स्मोकिंग किल्स, ठीक है, बहुत गलत आदत है। अब जो पैकेट्स होते हैं उनके ऊपर खुद लिखा हुआ होता है स्मोकिंग किल्स, लेकिन हमें पता है कि ये गलत काम है, लेकिन हम फिर भी करेंगे ही करेंगे, पता है हमको, पर हम करेंगे। फेफड़े, मूत्राशय और गले के कैंसर की घटनाओं में वृद्धि के साथ ब्रोंकाइटिस और क्या ये वातस्फीति, कोरोनरी हृदय रोग, गैस्ट्रिक अल्सर आदि के साथ धूम्रपान जुड़ा हुआ है। ओफ, देखो सिर्फ एक धूम्रपान की वजह से, स्मोकिंग की वजह से कितनी सारी चीजें जुड़ी हुई हैं, कितना नुकसान होता है। हम्म तंबाकू चबाने से मुख कोटर के कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। भाई पिक्चर शुरू होती है, पिक्चर में दिखाते हैं ना कि ये नीता है या नीमा है, ये जो भी है, इसकी जिंदगी बहुत अच्छी चल रही थी। हम मॉल्स में जाते हैं, पीवीआर में मूवी देखते हैं, तो ये दिखाते हैं कि भैया इसकी जिंदगी बहुत अच्छे से चल रही थी, लेकिन इसकी जिंदगी में अचानक से एक पड़ाव आया, ठीक है, क्या इसको हॉस्पिटल में एडमिट कराया, पता चला कि उसको मुंह का कैंसर था, तो उसकी एक छोटी सी गलती की वजह से उसका हंसता खेलता परिवार बिखर गया। समथिंग ऐसे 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 कुछ दिखाते हैं, ठीक है। क्यों दिखाते हैं कि भैया इसीलिए दिखाते हैं कि मुंह का कैंसर हो जाता है। हम्म धूम्रपान रक्त में कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा को बढ़ाता है और हिम आबद्ध ऑक्सीजन की सांद्रता को कम कर देता है, ठीक है। धूम्रपान क्या करता है, रक्त में सीओ यानी कार्बन मोनो डाइऑक्साइड की क्वांटिटी को बढ़ा देता है, ठीक है, और जो हीमोग्लोबिन होता है उसको कम कर देता है। हम्म हीमोग्लोबिन मतलब जो क्या हो गया, आयरन जो हो गया है हमारा, ठीक है, बेसिकली उसकी बात चल रही है। इससे शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ठीक है। भाई क्या करता है, यही जो होता है ये क्या करता है, ऑक्सीजन को ब्लड में कैरी करता है ना, तो जब इसी में कमी हो जाएगी तो कौन कैरी करेगा उसको, ठीक है। देखो tobacco kills, tobacco causes cancer, ठीक है। तो हर एक ऐसी जगह पर ये नोटिफिकेशंस लिखे होते हैं और हम इंसान ऐसे हैं अंधे होके आंखें बंद करके ये चीजें खरीदते हैं। क्यों? टशन लगता है, है सुट्टा मारना है, टशन लगता है लोगों को कि हाँ यार ऐसे ना इम्प्रेस कर सकते हैं, हैं।
जब कोई सिगरेट के पैकेट खरीदता है तो ये हो ही नहीं सकता कि वो उस पर लिखी हुई वैधानिक, ठीक है, नियमों से, नियमों को देखने से चूक जाए, हो ही नहीं सकता है। इतने बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ होता है उस पर स्मोकिंग किल्स, टोबैको किल्स। हम्म लिखी हुई चेतावनी जो पैकिंग पर दिखती है साफ साफ बताती है कि यह एक स्वास्थ्य के लिए हा, कितना हानिकारक है। और देखिए कि फिर भी धूम्रपान आजकल युवाओं में बहुत ज्यादा प्रचलित है। कहते हैं किसी से पूछो कि धूम्रपान क्यों होता है, यार दिमाग को ना शांति मिलती है, रिलैक्स फील होता है। हो गई भाई, उसमें ड्रग है, उसमें ड्रग है तो हो गई ना। हाँ हम्म चलो तंबाकू की बात कर रहे हैं हम। तो भैया धूम्रपान के खतरों और चबाने वाले तंबाकू और इसकी लत की प्रकृति को युवाओं और बूढ़ों को जानना चाहिए, क्योंकि ये दोनों कैटेगरीज ऐसी हैं जहां आज के टाइम पे लोग बहुत ज्यादा स्मोकिंग करते हैं। बूढ़े से बूढ़े हो, गांव में चले जाओ बहुत स्मोकिंग करते हैं, शहरों में भी करते हैं, युवा ज्यादा करते हैं शहरों में, है ना। इन आदतों से बचने या छुटकारा पाने के लिए किसी भी व्यक्ति को परामर्श और चिकित्सा की सहायता की आवश्यकता होती है। साइकेट्रिस्ट होते हैं जो हमारी हेल्प करते हैं इन सब चीज़ों से छुड़ाने के लिए। नशा मुक्ति केंद्र होते हैं जहाँ पे लोगों को भेजा जाता है। हम्म चलो किशोर अवस्था और ड्रग अल्कोहल कुप्रयोग की बात करते हैं। तो भैया किशोर अवस्था की अवधि के रूप में सोचा जाए तो 12 से 18 वर्ष की आयु के बीच की अवधि हो सकती है। किशोर अवस्था यानी एडोलसेंस जो हमने पढ़ा है, हम्म एट्थ में भी पढ़ा है, थोड़ा बहुत टेंथ में पढ़ा है, अब भी नाम सुन रहे हो। दूसरे शब्दों में किशोरावस्था एक बचपन और वयस्कता को जोड़ने वाला पुल या फिर कह सकते हैं अवस्था है। ठीक है कि भैया किशोरावस्था वो है कि जब बचपन खत्म हो जाता है, ठीक है, और क्या होता है भाई एक मैच्योरिटी यानी कि हम क्या बोलते हैं उसको, वयस्कता के बीच वाली जो स्टेज होती है ना, वो। इस प्रकार किशोर अवस्था एक किसी बालक के मानसिक, व्यक्तिगत और मनोवैज्ञानिक विकास का वह चरण होता है जहां बहुत सारे परिवर्तन आते हैं। किशोर अवस्था वो स्टेज है जहां किसी भी बच्चे की जो मेंटली है, मेंटल स्टेट है, ठीक है, और जो उसकी क्या है, आ, क्या बोलेंगे, पर्सनल स्टेज है, ठीक है, इन सब चीज़ों में क्या होता है, बहुत सारे डिफरेंसेस आते हैं, बहुत सारे बदलाव आते हैं, ठीक है। तो बेसिकली किशोर अवस्था यानी कि एडोलसेंस ये है जहाँ सोच बदल जाती है बच्चे की। लगता है कि नहीं, अगर मैम हमको डांट रही है, मम्मी पापा डांट रहे हैं तो वो गलत डांट रहे हैं, मेरे जो दोस्त बोल रहे हैं ना वो सही बोल रहे हैं, पर ऐसा एक्चुअली में नहीं होता है, क्योंकि आप लोग उस स्टेज में होते हो ना अभी कि आपको जो भी अच्छी चीज़ समझाई जाएगी वो एक्चुअली में गलत लगेगी। आपके साथ ही नहीं, जितने भी बच्चे इस एज में होते हैं ना, 90% बच्चे ऐसे ही होंगे जिनको यही फील होता है। 10% बच्चे ऐसे मिलेंगे जो वाकई में रियलाइज करेंगे कि हाँ ये बात सही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि एक बच्चे को सही गाइडेंस चाहिए होती है आगे बढ़ने के लिए, ठीक है।
चलो, ऐसे में बच्चे कभी-कभी अनजाने तो कभी-कभी आकर्षण व ड्रग या अल्कोहल के प्रति आकर्षित हो जाते हैं, परंतु यदि वह ड्रग अल्कोहल लेना जारी रखते हैं तो उसका आदी हो जाता है और खुशी समस्याओं में उनका प्रयोग करने लग जाता है, क्योंकि ये चीज़ें उसे खुशी या सुकून का अनुभव कराती हैं। कभी-कभी क्या होता है, बच्चे जाने अनजाने में जो है इसके आदी हो जाते हैं, या तो अट्रैक्शन बोलो कि यार चलो ना ट्राई करके देखते हैं, अच्छा लग रहा है देखने में, इस तरीके से, है ना। फिर कभी-कभी क्या होता है कि जब एक बार दोस्तों ने बोला कि ले ले यार, ले ले यार, ले ले यार, फिर क्या हुआ कि यार अच्छा लगा, पहली बारी में थोड़ा बुरा लगा, दूसरी बारी में थोड़ा अच्छा लगा, फिर और अच्छा लगा, फिर क्या हुआ भाई कि फिर आदी हो गया बच्चा उसे लेने का, ठीक है। फिर क्या है, कोई खुशी है, ए चलो पार्टी करते हैं, ठीक है, कोई गम है, अरे यार गम है, चल फिर पीते हैं, ये चीजें हो जाती हैं, है ना। तो फिर क्या होता है, क्योंकि उसे पीने के बाद क्या होता है, वो रिलैक्स स्टेट में पहुंच जाता है, इसी वजह से, ठीक है। चलो अब बात करते हैं भाई किशोर अवस्था और ड्रग अल्कोहल कुप्रयोग की, यही जो अभी तक चलती आ रही है, एक्चुअली में वही बात कर रहे हैं, ठीक है। तो एक बच्चे की स्वाभाविक जिज्ञासा उसे इसके प्रयोग के लिए प्रेरित करती है। यह जिज्ञासा या प्रयोग के कारण नशीली दवाओं या शराब का पहला उपयोग हो सकता है, लेकिन बाद में बच्चा शुरू कर देता है, ठीक है। जिज्ञासा मतलब क्यूरियोसिटी कि यार कैसा टेस्ट होगा, कैसे लोग इतना चक्कर खाने लग जाते हैं, कैसा मजा आता है, क्या है क्या नहीं है, एक क्यूरियोसिटी अंदर से पैदा होती है। ये क्यूरियोसिटी आपके लिए पढ़ने के लिए पैदा नहीं होगी कि यार इसे पढ़ लेंगे तो चीजें समझ में आ जाएंगी, कुछ नया सीख जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे गलत चीजें सीखने के लिए ना, चलो यार ट्राई करते हैं, ऐसा करोगे। युवाओं में धूम्रपान करने का कारण नशीली दवाओं का सेवन करना या खुद को क्या कूल डूड साबित करना, ओ मैं तो कूल डूड हूँ, ऐसे है ना कि हाँ इम्प्रेस करना लड़कियों को, है बुक में देखो लाइन दी हुई है कि लड़कियों को इम्प्रेस करना कि हाँ यार अगर मैं क्या बोलते सुट्टा फूकूंगा तो मैं कूल डूड लगूंगा, लड़कियां इम्प्रेस होंगी मेरे से। बिल्कुल भी नहीं होंगी, बिल्कुल भी नहीं होंगी, ठीक है। टेलीविजन, फिल्में, समाचार पत्र, इंटरनेट या लड़कियों को प्रभावित करने की कोशिश करना, देखा <laughs> ऐसी चीजें हैं जिनसे इसे बढ़ावा देने में बहुत मदद मिलता है। इससे प्रभावित होकर शराब भी पीने लग जाते हैं। सोच लो कितनी गलत चीजें हैं। हम्म चलो, कभी-कभी बच्चा इन चीजों को घर में जो बड़े होते हैं ना उनसे भी सीखता है, ठीक है। बच्चा क्या करता है, अपने दोस्तों के दबाव में आकर भी ऐसी चीजें करने लग जाते हैं। फिर कभी-कभी बच्चे ज्यादा तनाव या घरेलू समस्याओं के बीच में ऐसे फंस जाते हैं ना कि उनको इन आदतों की लत लग जाती है कि भाई पापा पी रहे हैं, घर में झगड़ा हो रहा है, ऐसा हो रहा है वैसा, वो इतना मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं ना कि उनको कुछ समझ में ही नहीं आता है एक्चुअली में, ठीक है। उनको कुछ समझ में ही नहीं आता है, तो उनको लगता है कि चलो ठीक है, जब इस चीज के चक्कर में झगड़ा हो रहा है तो क्यों ना हम भी ट्राई करके देखते हैं, क्या मजा है इसमें, है ना।
अब आता है एडिक्शन एंड डिपेंडेंस, यानी कि व्यसन और निर्भरता, ठीक है। एडिक्शन मतलब किसी चीज का आदी हो जाना, हम्म, और डिपेंडेंस मतलब उस पर निर्भर करना। अब व्यसन नशा नशा लेने की वह स्थिति होती है जिसमें बालक मनुष्य नशे के प्रति मनोवैज्ञानिक रूप से आशक हो जाता है, आसक्त हो जाता है और उसकी जरूरत नहीं होते हुए भी आवश्यकता महसूस करता है, ठीक है। वो इसके बिना क्या है, अपने आप को अधूरा समझने लगता है, बेचैनी महसूस करने लगता है। कि मुझे याद है मैंने बहुत पहले बचपन में ना एक मूवी देखी थी, मुझे याद नहीं कौन सी थी, तो उसमें एक लड़की थी जिसमें ऐसे वो नशा नशे की आदत पड़ जाती है उसको। तो मुझे तब समझ में नहीं आता था एक्चुअली में चीज़ें चल क्या रही हैं। फिर जब क्लासेस में बड़े हुए, बड़े मतलब बड़ी क्लासेस में आए, यहाँ पे चीज़ें पढ़ी, तब समझ में आया कि अच्छा मैंने वो चीज़ तब वहाँ पे नोटिस करी थी, पर इतना ध्यान ही नहीं दिया था कि वो जिस तरीके से उसको दिखा रहे थे, बेचैन हो रही थी, सामान फेंक रही थी, चिल्ला रही थी, रो रही थी, उस टाइम नहीं समझ में आ रहा था। लेकिन जब यहाँ पढ़ा क्लास में ना, जब मैं मैं इस क्लास में पहुंची ट्वेल्थ में, तो चीज़ें समझ में आई कि अच्छा उस टाइम पे ये था, पर मेरे दिमाग में चीज़ थी कि हाँ मैंने देखी थी। चलो, नशे को बार बार लेने से हमारे शरीर की ग्राही, ठीक है, यानी कि जो ग्लैंड्स होती हैं वो नशे की आदी हो जाती हैं और क्या करती हैं, नशे के प्रति सहन शक्ति को बढ़ा देती हैं। मतलब पहली बार आप नशा करोगे तो आपके शरीर को बहुत अजीब सा महसूस होगा, ठीक है, दूसरी बार करोगे तो उससे थोड़ा कम होगा, तीसरी बार और कम, चौथी बार और कम, फिर क्या है धीरे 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 शरीर को आदी हो जाएगा, ठीक है, जिससे नशे की मात्रा भी धीरे धीरे बढ़ जाती है। जब किसी चीज़ को सहने की आदत हो जाती है ना, तो वो चीज़ हम ज़्यादा बर्दाश्त कर सकते हैं। कहते हैं ना कि दर्द भी जब हम ज़्यादा सहते हैं तो उसकी हमारे जब दर्द को बर्दाश्त करने की क्षमता बढ़ जाती है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा दर्द बर्दाश्त कर सकते हैं। बिल्कुल नशे के भी वही हालत है, शरीर को नुकसान पहुंचाती है परंतु नशे की मात्रा धीरे धीरे बढ़ती जाती है और नशे की लत लग जाती है, ठीक है। चलो, यह व्यक्ति के मन की वो स्थिति है कि जब शरीर को नशे की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन उसके पास मतलब ऐसा लगता है कि कितनी जरूरत है उसको, ठीक है, उसके बिना रह नहीं सकता है, ठीक है, और उसके बिना जब उसको लगता है रह नहीं सकता हूं ना मैं, फिर क्या करता है कि उसके लक्षण दिखने लग जाते हैं वहां पे कि अच्छा इसका मतलब यहाँ में यहाँ इसमें ये दिक्कतें हो रही हैं, ऐसा लगने लगता है, ठीक है। देखो देखो अभी कितने सारे बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं, कितना मजा आ रहा है सबको, सबको मालूम है, सबको सब मालूम, सबको सब मालूम है कौन सी चीज क्या है, सब मालूम है सबको, है ना, सब मालूम है, बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं। तो जिसमें क्या क्या आता है, जिसमें बेचैन होना आता है, ठीक है, तेज पसीना आ जाता है, शरीर में कंपन यानी कि जो कपकपी सी छूटती है, चिंता रहती है, अनिद्रा है, और आपकी बॉडी में पेन रहेगा यानी कि मांसपेशियों में, कमजोर हो जाता है व्यक्ति, ऐसा लगता है कि हम कितने असहाय हैं, हेल्पलेस हैं, ठीक है, गला सूखा रहता है कि मतलब कुछ चाहिए कुछ चाहिए इस तरीके से। तो ऐसी अवस्था में क्या होता है, ऐसी अवस्था में व्यक्ति सभी पारिवारिक व सामाजिक बंधनों को तोड़ते हुए हर हालत में नशा करना चाहता है। उसको कोई फर्क नहीं पड़ता दुनियादारी से, परिवार से, उसको सिर्फ यह कि मुझे नशा करना है, सिर्फ और सिर्फ नशा करना है। हम्म? चलो अब आता है ड्रग अल्कोहल कुप्रयोग के प्रभाव, यानी कि इफेक्ट क्या पड़ते हैं। तो नशे के जो क्या है, जो दूरगामी प्रभाव क्या होते हैं, मतलब जो तत्काल मतलब मिलते हैं, एकदम से मिल जाते हैं, और जो दूरगामी प्रभाव है, ठीक है, वो क्या है। तो भैया बिना किसी कारण के क्या स्कूल, कॉलेज और ऑफिस से में ना जाना, एब्सेंट रहना, नशे के लिए चोरी करना, घर का सामान बेचना, घर को आर्थिक रूप से नुकसान पहुंचाना, अनियमित व अनपेक्षित व्यवहार करना, हिंसा व बर्बरता, अधिक नशा लेने पर स्वस्थ निपात, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या है, इसके इफेक्ट हैं, ठीक है, ये क्या है, प्रभाव है इसके। ये सारी चीजें आप लोगों ने कहीं ना कहीं देखी होगी अपनी लाइफ में, कहीं ना कहीं जरूर देखी होगी अपनी लाइफ में। हम्म, चलो अब आता है कि हृदयपात उसके बाद, ठीक है, यानी कि जो हार्ट अटैक आ जाता है। प्रमस्तिष्क रक्तस्राव, कभी-कभी ड्रग व अल्कोहल एक साथ ले लिया जाता है, तो मतलब ब्रेन में क्या होता है, ब्लड सिक्रीट होने लग जाता है, रक्तस्राव हो जाता है, कोई ना कोई नस फट जाती है, ठीक। शैक्षिक क्षेत्र में परिणामों की कमी, यानी कि पढ़ाई लिखाई में नंबर कम आना, व्यक्तिगत स्वच्छता, स्वास्थ्य के प्रति कमी, लापरवाही, ये सारी चीजें इंक्लूड होती हैं उसमें, ठीक। अवसाद, एकांकीपन और थकावट, ये सारी चीजें इंक्लूड होती हैं। फिर शोक, रुचियों में कमी, ठीक है, परिवार व दोस्तों के साथ संबंधों का बिगड़ना, सोने खाने की आदतों में बदलाव, भूख बढ़ना या घटना। जो लोग सुई से नशा करते हैं उनमें एच I V AIDS या हेप, हेपेटाइटिस की शंका की हो सकता है, ठीक है, वह उनके स्थानांत-, स्थानांतरण का खतरा, ठीक है। खिलाड़ी अपनी मांसपेशियों की थकान कम करने के लिए और प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए भी इसको यूज करते हैं, ठीक है। कभी आपने देखा डोपिंग टेस्ट होता है, यानी कि नशे का टेस्ट होता है, क्यों होता है खिलाड़ियों का? इसीलिए होता था कि पता चल जाए कि भाई अपनी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, अपनी क्षमता बढ़ाने के लिए कहीं इन्होंने नशा तो नहीं किया है। हाँ, अब इसके दूरगामी प्रभावों की बात करते हैं कि दूरगामी प्रभाव क्या हो सकते हैं आगे चल के। तो आगे चल के क्या भाई, तांत्रिक तंत्र को नुकसान, यानी कि नर्वस सिस्टम को, यक, यकृत, यकृत यानी कि लीवर, गर्भावस्था में बच्चे पर कुप्रभाव पड़ना, महिलाओं द्वारा अधिक समय तक स्टेरॉइड लेने से उनमें पुरुषों के लक्षण प्रकट होना, असामान्य मासिक चक्र, शरीर पर बालों का अधिक बढ़ना, महिलाओं में भगशेफ का अधिक होना, हम्म, और क्या है, पुरुषों में जो वृषण होता है उसका छोटा हो जाना, शुक्राणु का कम होना, ठीक है, वृक्क का सही से काम ना करना यानी किडनी का, फिर जो मुहासों का चेहरे पे बढ़ना, हाँ, पुरुषों, पुरुषों में स्तनों का बढ़ना, गंजापन और प्रोस्टेट में वृद्धि, शरीर की वृद्धि रुक जाती है, मानसिक व शारीरिक विश्वास में कमी आती है, ठीक है।
फिर ये सारी चीजें तो चलो ये थी कि दूरगामी, आगे चल के बहुत टाइम जाके ये सारे प्रभाव होते हैं। और सच मानो तो ये सारे के सारे आपने अपनी लाइफ में, अपने आस पड़ोस में कहीं ना कहीं जरूर देखे होंगे, चाहे टीवी सीरियल्स की बात करो, वेब सीरीज की बात कर लो, या अपने आस पड़ोस में कहीं देख लो, और हो सकता है किसी ने अपने घरों में भी देखी हो ये सब चीजें, ठीक है। फिर अगर मैं बोलूँ रोकथाम और नियंत्रण, तो रोकथाम की क्या है? तो रोकथाम तो भाई यही है कि वह आवश्यक समकक्षी दबाव से बचें, यानी कि जो आपके सहयोगी हैं उनसे बचे, ऐसे जो आपको ऐसे क्या करते हैं, दबाव डालते हैं, नहीं पी ले पी ले पी ले ऐसे। शिक्षा और परामर्श, यानी कि आपको एजुकेटेड होना है, ठीक है, और क्या करना है, परामर्श लेना है अच्छे इंसान से, ठीक है, अगर आपको ऐसी कोई दिक्कतें आ रही हैं। माता पिता और समकक्षियों से सहायता लेना, अगर कोई परेशानी है तो भाई अपने माँ बाप को बताओ, ऐसे दोस्तों को बताओ जो आपको लगता है कि आपका साथ देंगे। हम्म, माँ बाप से और एक टीचर से अच्छी सलाह आपको कोई नहीं दे सकता, कोई भी नहीं दे सकता। संकट में संकेतों को देखना, देखो हमारा सिक्स सेंस होता है, भगवान ने हमें ना सिक्स सेंस दिया है कि भाई अगर कोई चीज गलत हो रही होती है तो हमको दूर से अंदेशा हो जाता है कि यार अब कुछ गलत होने वाला है। तो भाई हम इंसान हैं भाई, अपना सिक्स सेंस यूज करो, क्यों नहीं करते हो? हाँ, जो गलत चीजें आपको लगती है कि हाँ अब यहाँ गलती होने वाली है, तो उसको पहले से पहचानने की हिम्मत रखो। हम्म, व्यवसायिक और चिकित्सीय सहायता लेना, ठीक है। आ, और ये क्या है मेरा thank you dance है आपके लिए, मेरी इतनी देर से ये जो बातें थी सुनने के लिए, ठीक है, इतनी शांतिपूर्वक, इतनी प्यार से। हम्म, ये मेरा thank you dance है, देखो कितना अच्छा डांस है, देखो देखो देखो, भले चाहे मैं ऐसी नहीं हूँ, है ना, इतनी स्किनी। चलो फिर उम्मीद करती हूँ भाई इस चैप्टर में आपको मजा आया होगा और आज का लेक्चर आप लोग थोड़ा सीरियसली लोगे, समझोगे चीजों को, ठीक है। चलिए फिर आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगली क्लास में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए और बहुत सारी पढ़ाई कीजिए, ठीक है। Doubtnut करते रहिए साथ साथ। Bye bye.